हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर फोर करेंगे जिसका नाम है शब्द संपदा। ये मैं आपको पूरा चैप्टर एक्सप्लेन करूंगा, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। इसके अगले वीडियो में आपको इसके क्वेश्चन आंसर भी मिल जाएंगे, तो आप हमारी 7th Std की प्लेलिस्ट में जाकर इसके क्वेश्चन आंसर भी देख सकते हो, ठीक है। तो देखो, इसमें हमारे चैप्टर का नाम क्या है, शब्द संपदा। शब्द संपदा मतलब होता क्या है, मतलब कि आप बोल सकते हो वोकेबुलरी, जिसे हम, जैसे कि कोई भी लैंग्वेज होती है तो उसे हम, उसके हमें कुछ वर्ड्स मालूम रहते हैं, तो वही कलेक्शन ऑफ वर्ड्स को लेके हम वो भाषा बोलते हैं। तो शब्द संपदा मतलब आप बोल सकते हो शब्दों का खजाना, ठीक है। तो ये चैप्टर में जो हमारे इस चैप्टर के लेखक है, इस पाठ के लेखक है डॉक्टर सूर्य नारायण रणसुभे, इन्होंने हमें भाषा का, लैंग्वेज का इंपॉर्टेंस बताया है कि किस तरीके से हमारे जीवन में भाषा इंपॉर्टेंट होती है, भाषा के थ्रू ही लोग विकास करते हैं अपने जीवन में। वो सब इंफॉर्मेशन, वो सब जानकारी हमें यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या बताया गया है, ये इनका देखो, इनके बारे में इंफॉर्मेशन है लेखक के बारे में कि 7 अगस्त 1942, 1942 को इनका गुलबर्गा कर्नाटक में जन्म हुआ था, ठीक है। और ये जो चैप्टर है इसमें क्या बताया गया है, प्रस्तुत निबंध के माध्यम से लेखक ने शब्दों की शक्ति को दिखाते हुए इनकी संपदा को बढ़ाने के लिए जागरूक किया है। क्या बोल रहे हैं कि जो लेखक है हमारे, इन्होंने इस चैप्टर में, इस पाठ में हमें क्या होता है, जो शब्दों की शक्ति होती है उसको बताया है और उसकी संपदा हमें बढ़ाने के लिए जागरूक किया है, ठीक है। देखते हैं अभी क्या है इस चैप्टर में, स्टार्ट करते हैं। आदिम अवस्था से आधुनिक मनुष्य तक की विकास यात्रा का रहस्य किसमें है, ये क्या इसका तुम्हें पता है? देखो, आदिम अवस्था मतलब आप बोल सकते हो जो पुराने जमाने के लोग थे, आप बोल सकते हो, ठीक है, आदि काल के लोग आप बोल सकते हो, ठीक है, जि-, जिन्हें कुछ भाषा नहीं आती थी, जो लोग गुफा में रहते थे, आदि मानव लोग आप एक तरीके से बोल सकते हो, ठीक है। तो क्या बोले कि उस, उस समय से, आदि मानव के लोगों के समय से आधुनिक मनुष्य, जो आज, आज के मॉडर्न लोग हैं, मॉडर्न मनुष्य हैं आज की, आज की दुनिया के, तो इनकी विकास, इनके डेवलपमेंट की जो यात्रा है, जो सफ़र है, उसका रहस्य क्या है, उसका सीक्रेट क्या है? आपको क्या आपको इसके बारे में पता है कि इंसान आदि मानव से लेके आधुनिक मनुष्य, मतलब जो मॉडर्न इंसान है, आज के समय का इंसान, इसके जो बीच की यात्रा है वो कैसे तय हुई, क्या आपको मालूम है इसका राज? अधिकांश लोग इसका उत्तर देते हैं कि अन्य, अन्य प्राणियों की तुलना में मनुष्य का विकसित मस्तिष्क इस पूरी प्रगति व संस्कृति के मूल में है। क्या बोल रहे हैं कि अधिकांश मतलब कि अधिकतर, ज्यादातर, क्या बोल रहे हैं, ज्यादातर लोग इसका उत्तर देते हैं कि अन्य प्राणी, अन्य प्राणी मतलब अन्य मतलब दूसरे प्राणी, मतलब आप बोल सकते हो एनिमल, क्या बोले, दूसरे एनिमल की तुलना में, तुलना आप बोल सकते हो कंपैरिजन, ठीक है? क्या बोले? दूसरे प्राणी की कंपैरिजन में जो मनुष्य है, जो इंसान है, उसका जो मस्तिष्क मतलब मस्तिष्क मतलब क्या होता है? ब्रेन, ठीक है? क्या बोले? जो दूसरे एनिमल के तुलना में कंपैरिजन में इंसान का जो ब्रेन है वो ज़्यादा ज़्यादा विकसित है। तो इस इसका कारण यही है, हमारे जो प्रगति है और संस्कृति जो हमें हम इतने आगे जो बढ़े हैं उसका कारण यही है, ठीक है? तो देखो लेखक पहले क्या बोल रहे हैं कि आदि मानव के युग से लेके आज तक जो इंसान पहुंचे, इस यात्रा का राज क्या है, हमसे पूछा। फिर लेखक क्या बोल रहे हैं कि ज़्यादातर लोग यही उत्तर देते हैं कि इंसान का दिमाग बाकी जानवरों से के तुलना में ज़्यादा ज़्यादा विकसित है, तो इस कारण ही हम यहाँ तक पहुँचे हैं। लेखक ऐसा बोल रहे हैं कि लोग ऐसे सोचते हैं, या उत्तर अपूर्ण है। लोग, लेखक क्या बोल रहे हैं, ये जो उत्तर है, ये जो जवाब है, ये आंसर, ये अपूर्ण है, अधूरा है। पूर्ण उत्तर यह है कि मनुष्य की प्रगति हुई वह इसलिए कि इस मस्तिष्क ने भाषा भाषा की खोज की। देखो यहाँ पर पूर्ण मतलब पूरा, उत्तर मतलब आंसर, मनुष्य मतलब आप बोल सकते हो इंसान, ठीक है, मनुष्य मतलब ह्यूमन, प्रगति मतलब आप बोल सकते हो डेवलपमेंट, मस्तिष्क मतलब ब्रेन। क्या बोल रहे हैं आप लेखक कि इसका पूरा उत्तर ये है कि मनुष्य की प्रगति इसलिए हुई, डेवलपमेंट इसलिए हुआ क्योंकि उस, उसके दिमाग ने भाषा, लैंग्वेज की खो, खोज की, ठीक है। भाषा ही सभी प्रगति की जड़ में, जड़ में है। क्या बोल रहे हैं अभी लेखक कि जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, यही सबके प्रगति, सबके डेवलपमेंट की जड़ है, रूट है ये, ठीक है। दुनिया की सभी ज्ञान शाखाओं का विकास हुआ भाषा के कारण। तो लेखक बोल रहे हैं कि दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में जितनी भी ज्ञान शाखा है, मतलब कि जो भी अलग-अलग टाइप के हमें, जैसे कि साइंस हो गया, साइंस में हम जितने जितने आगे, जो इतने आगे बढ़े हैं, बाकी सारी चीज़ों में भी जो हम आगे बढ़े हैं, ये सब का कारण है भाषा, ठीक है। भाषा का अर्थ है सार्थक शब्दों का व्यवस्थित क्रमबद्ध संयोजन। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर लेखक? देखो पहले यहाँ पर आ, सार्थक शब्द मतलब क्या, मीनिंगफुल वर्ड्स आप बोल सकते हो, ठीक है, जो मी, जिसका मीनिंग हो। व्यवस्थित मतलब आप क्या बोल सकते हो, आप बोल सकते हो अरेंज करना, ठीक है। क्रमबद्ध संयोजन, देखो संयोजन मतलब क्या, मिलाना, या आप बोल सकते हो कॉम्बिनेशन। क्रमबद्ध मतलब आप बोल सकते हो सिस्टमेटिक। तो यहाँ पर देखो क्या बोल रहे हैं कि जो भाषा होती है, जो लैंग्वेज होती है, उसका अर्थ है कि हम मीनिंगफुल वर्ड्स को क्या करें, एक उनका कॉम्बिनेशन, एक सिस्टमेटिक कॉम्बिनेशन बनाएं। जैसे कि अगर आपको बोलना है, आपको हिंदी आती है, ठीक है, आपको एक वर्ड मालूम है आ, नाम, एक वर्ड मालूम है मेरा, एक वर्ड मालूम है है, ठीक है। तो अब किसी ने पूछा आपका नाम क्या है, तो आप ये जो वर्ड्स आपको मालूम है तो आप क्या करोगे, इसको एक ऑर्डर में अरेंज करोगे ना। पहले बोलोगे मेरा, फिर बोलोगे नाम, फिर बोलोगे है, फिर अपना नाम। मेरा नाम, पहले मेरा नाम, उसके बाद अपना नाम बोलोगे, अब लास्ट में है बोलोगे कि मेरा नाम अमित है।
अगर इसको आप सिस्टमेटिक अरेंज नहीं करो, ऐसा बोल दोगे अमित है नाम मेरा, तो देखो ये कैसे अच्छे से नहीं अरेंज हुआ ना, अच्छे से नहीं लग रहा है। तो हम एक अरेंज करके वर्ड्स को अरेंज, एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट उसका बना के फिर हम वर्ड्स को बोलते हैं तो वो भाषा बनता है। मेरा नाम अमित है, कल तुम स्कूल जाओगे, देखो हम एकदम अरेंज करके बोलते हैं, तो इसी को बोल रहे हैं लेखक यहाँ पर। क्लियर? चलो अभी आगे चलते हैं। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, शब्दों का यह संसार बड़ा विचित्र है। क्या बोल रहे हैं कि ये जो शब्दों का ये संसार है, जो भाषा में जो शब्द, जो अलग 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 वर्ड्स रहते हैं, ये बहुत ही विचित्र है, मतलब बहुत अनोखा है। शब्दों की ताकत की ओर हमारा ध्यान कभी नहीं जाता। अब लेखक क्या बोल रहे हैं कि शब्दों में जो ताकत होती है, जो उनमें पावर होती है, उस पर हमारा ध्यान कभी नहीं जाता है। क्योंकि शब्द देखो, शब्द एक ऐसी चीज़ है जी अगर आप समझ कर नहीं बोलोगे तो उस पर बात बिगड़ सकती है। देखो एक यही भाषा से, एक शब्द से ही लोगों में झगड़े हो जाते हैं, लोगों में बनाव बना रहता है। तो हम शब्दों का, भाषा का समझ के हमें इस्तेमाल करना चाहिए। अब आगे क्या है, शब्द ही मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं। अब लेखक क्या बोले, जो शब्द है, ये जो वर्ड्स होते हैं भाषा के, लैंग्वेज के, ये मनुष्य को, इंसान को ज्ञान, ज्ञान से जोड़ते हैं उन्हें, ठीक है। शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से जोड़ते हैं और शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से तोड़ते हैं। देखो वही बात यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो शब्द होते हैं, ये जो हम बोलते हैं शब्द, लैंग्वेज जो बोलते हैं, ये एक मनुष्य को दूसरे मनुष्य से जोड़ते हैं, इनमें प्यार बना रहता है। और यही शब्द जो है, अगर इसका सही से इस्तेमाल नहीं किया जाए तो यही मनुष्य को मनुष्य से क्या करते हैं, तोड़ते हैं, आप बोल सकते हो लड़ाते हैं। गलत शब्द गलत समय पर बोला जाएगा तो उससे क्या होता है, लोगों में झगड़े हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इंसान समझ के सही शब्द सही से यूज़ करे, सही से बोले, तो वो दूसरों को क्या करते हैं, दूसरों को अच्छा लगता है, उनमें बनाव रहता है, प्यार रहता है, ठीक है। अब आगे क्या है, विज्ञान की दृष्टि से तो अक्षर ध्वनि के चिन्ह है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, दृष्टि मतलब बोल सकते हो नजर में, अक्षर मतलब आप बोल सकते हो वर्ड्स, ठीक है। ध्वनि मतलब बोल सकते हो साउंड, चिन्ह मतलब सिंबल। निर्जीव है, निर्जीव मतलब आप बोल सकते हो प्राणहीन, ठीक है, जिसमें जान ना हो। तो क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि विज्ञान जो है, जो साइंस है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, उसकी नजर में जो अक्षर होते हैं, जो ये शब्द होते हैं, ये एक सिर्फ आवाज है, ये बेजान है, ये कोई, इनमें कोई जान नहीं होती है। मनुष्य ही उन्हें अर्थ देता है, जीवन, जीवंत बनाता है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो मनुष्य है, जो इंसान है, वही इसे अर्थ, मीनिंग देता है, शब्दों को जीवंत बनाता है, उसको क्या करता है, जीवित करता है बोल के। जैसे कि अभी शब्द तो कुछ भी नहीं है, हम जब बोलते हैं तो उसका मतलब बनता है, उससे बहुत कुछ काम होता है, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि साइंस के नज़र में जो शब्द है वो तो क्या है, एक बस आवाज़ है, एक निर्जीव है, लेकिन मनुष्य जब उसे बोलता है तो उसको अर्थ देता है और जीवन देता है। क्लियर? जब शब्द जीवंत हो, हो जाते हैं तो फिर उनमें मनुष्य के विविध स्वभाव गुण आने लगते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो ये शब्द है इंसान द्वारा जब बोले जाते हैं, जब ये जीव जीवित हो जाते हैं तो क्या होता है, उनमें मनुष्य के, इंसान के विविध मतलब अलग-अलग स्वभाव आते हैं। स्वभाव मतलब आप क्या बोलोगे, ह्यूमन नेचर आप बोल सकते हो कि इंसानों का जो नेचर रहता है वो उसमें आने लगता है, गुण आता है, मतलब कि इंसान की क्वालिटीज़ उसमें आने लगती है, ठीक है। जैसे कि अभी शब्द कोई भी बोल दिया जाए, जैसे कि आ, कोई गुस्से में बोले कि आज, मतलब जैसे कि आपकी मम्मी बोल दे कि आज अगर तुमने पढ़ाई नहीं किया तो तुम्हें खाना नहीं मिलेगा, तो कैसे एक देखो इसमें एक जीवन, एक जीवन जैसा आ गया, एक गुस्सा आपको ये पूरे सेंटेंस में ही लग रहा है ना कि हाँ इसमें गुस्सा है बहुत ज़्यादा, आप समझ जाते हो मम्मी गुस्सा है, ठीक है। वही अगर प्यार से मम्मी कुछ बोले कि बेटा आज खाना तुम्हारे मन का बना है, तुम अच्छे से खाना, मैंने तुम्हारे लिए बनाया, तो देखो ये शब्द में कैसे है, आपको लग रहा है कि हाँ ये शब्द में एक क्या है, प्यार है, प्रेम है। हम सिर्फ शब्दों को सुनकर समझ जाते हैं कि इसमें प्रेम है, इसमें गुस्सा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। मनुष्य स्वभाव के जितने विभिन्न नमूने हैं उतने ही शब्दों के स्वभाव के नमूने हैं। क्या बोल रहे हैं कि जो इंसान है इनके जो स्वभाव, जो बिहेवियर है, इनके जितने भी विभिन्न अलग-अलग जितने नमूने हैं, जितने एग्जाम्पल है, उतने ही शब्दों के स्वभाव के नमूने हैं। मतलब उतने के जो वर्ड्स होते हैं इनके भी स्वभाव के बिहेवियर के नमूने हैं, एग्जाम्पल है, ठीक है। गुस्सा है तो आपको वर्ड्स में गुस्सा भी मिलेगा, अगर कोई खुश है वो भी, सैड है वो भी, अगर कोई रो रहा है तो वो भी, आप शब्दों से सब कुछ बयां कर सकते हो, सब कुछ बता सकते हो। क्लियर। अब चलते हैं आगे। जैसे कुछ लोग औरों को हंसाने का काम करते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी लोगों को हंसाते हैं। क्या बोले कि जैसे कि कुछ लोग दूसरों, औरों मतलब दूसरों को हंसाने का काम करते हैं, वैसे ही जो कुछ शब्द होते हैं वो भी दूसरों को हंसाते हैं। जैसे कुछ मनुष्य औरों को हमेशा तकलीफ देते हैं, वैसे कुछ शब्दों के उच्चारण मात्र से सामने वाला व्यक्ति व्यथित हो जाता है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? उच्चारण मात्र मतलब बोलना बोल सकते हो, ठीक है, कुछ बोलना। व्यथित मतलब परेशान हो जाना, दुखी हो जाना। क्या बोले कि जैसे कुछ मनुष्य दूसरों को हमेशा तकलीफ देते हैं, कुछ लोग रहते हैं उनकी आदत रहती है दूसरों को तकलीफ देना, ठीक है, वैसे ही बोले कुछ शब्द भी ऐसे होते हैं अगर उसको बोला जाए तो सामने वाला व्यक्ति क्या हो जाता है, व्यथित हो जाता है, परेशान हो जाता है, दुखी हो जाता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, समझ लो अभी किसी को कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, लोग नहीं एक दूसरे को चिढ़ाते रहते हैं कुछ कुछ नाम से, तो कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वो शब्द सुनकर। अब कोई समझ लो अच्छे से पढ़ाई नहीं करता हो, लोग उसको क्या बोलते हैं कि मतलब उसके पास दिमाग नहीं है, वो पढ़ाई नहीं करता है, तो बार बार कोई अगर ऐसा बोलता है दुखी होता है सामने वाला, ठीक है। जैसे कि अगर बोल दिया कोई पढ़ाई नहीं कर रहा है, फेलियर है तू, नहीं पढ़ता है तू, फेलियर है, तो कैसे देखो दुखी होते हैं लोग। तो ये एक वर्ड से देखो कितना दुख होता है। तो ऐसे वर्ड्स जब बोले जाते हैं तो सामने वाले को बहुत दुख होता है, ठीक है, समझ गए आप। अब आगे चलते हैं। कई बार तो ऐसे शब्दों का को सुनकर वह रोने भी लगता है। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि कई बार ऐसे शब्द जो लोग बोलते हैं उसको सुनकर लोग रोने भी लगते हैं। मैंने आपको भी एग्जाम्पल बताया ना, अब कोई अच्छे से पढ़ाई नहीं कर रहा है, अगर उसको बोलो कि नहीं तुम पढ़ाई नहीं करो, तुम फेलियर हो, तुम फेल हो जाओगे एग्जाम में, तो कुछ लोग रहते हैं बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं बच्चे लोग, और वो रोने लगते हैं। तो इसके लिए हमें ऐसे शब्दों का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो शब्द में इतनी पावर है, आप किसी को रुला भी सकते हो, किसी को हंसा भी सकते हो, ठीक है। कुछ लोग बड़े प्रिय होते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी बहुत प्रिय होते हैं। देखो क्या बोल रहे हैं कि कुछ लोग बड़े प्रिय, मतलब कि बहुत प्यारे होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी बहुत प्रिय होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं। उन्हें बार बार सुनने की सुनने की गुनगुनाने की इच्छा होती है। क्या बोल रहे हैं कि उन्हें हमें बार बार सुनने की और गुनगुनाने की, मतलब कि वैसे धीरे धीरे गाने की इच्छा होती है। एक और कुछ शब्द धोखा देने वाले होते हैं, कुछ निरर्थक होते हैं, तो दूसरी ओर कुछ शब्द बहुत सज्जन, सात्विक, सभ्य और संस्कृत हो, संस्कृत होते हैं। तो देखो अभी यहाँ पर बोल रहे हैं कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो धोखा देने वाले रहते हैं, जो शब्द में धोखा रहता है, ठीक है। और कुछ ऐसे रहते हैं जो निरर्थक रहते हैं, जिनका कोई मीनिंग नहीं होता है। और दूसरी ओर क्या बोल रहे हैं कि एक ऐसे शब्द रहते हैं जिसमें धोखा रहता है, मीनिंग नहीं रहता है कुछ उस शब्द का, मतलब कि जैसे कि कोई कुछ भी बोल दे उसका कुछ मतलब नहीं बने। और बोले दूसरी ओर कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो सज्जन होते हैं, सात्विक होते हैं, मतलब कि एकदम बहुत ज़्यादा साफ सुथरे आप बोल सकते हो, बहुत ज़्यादा ईमानदार, सभ्य होते हैं, सुसं-, सुसंस्कृत होते हैं, मतलब आप बोल सकते हो सिविलाइज्ड होते हैं। तो ऐसे कुछ शब्द होते हैं। एक तरफ धोखा देने वाले, बिना मीनिंग, मीनिंगलेस जो शब्द होते हैं, दूसरी तरफ सज्जन, सात्विक, सुसंस्कृत ऐसे टाइप के शब्द होते हैं, ठीक है। तो शब्दों का ये दो टाइप का रूप है। कुछ शब्द निष्क्रिय बना देते हैं, कुछ मत करो जो भाग्य में है वह तो मिल ही जाएगा। क्या बोल रहे हैं? देखो निष्क्रिय मतलब क्या होता है, इनएक्टिव आप बोल सकते हो, आप बोल सकते हो कुछ नहीं करने का मन, आलसी आप बोल सकते हो सिंपल वर्ड्स में। क्या बोले, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमें आलसी बना देते हैं कि हम, जैसे कि ये वाला शब्द कुछ मत करो जो भाग्य में है, भाग्य मतलब आप बोल सकते हो किस्मत, ठीक है, भाग में है मिल ही जाएगा। तो ये शब्द कैसा है, देखो क्या बोल रहा है कि कुछ मत करो, जो आपके भाग में है, जो आपके, जो आपकी किस्मत में है वो आपको मिल जाएगा। तो आप ये अगर सोच लो तो आप निष्क्रिय हो जाओगे। कैसे? आलसी हो जाओगे, कुछ करोगे नहीं कि जो भाग में वो मुझे मिलेगा। अब आगे क्या है, नहीं है, नहीं है तो नहीं मिलेगा। तो देखो ये वही सेंटेंस है जो हमें निष्क्रिय बनाता है, आलसी। क्या है वो, कुछ मत करो, जो भाग में है मिल ही जाएगा, वह तो मिल ही जाएगा, अगर हमारी किस्मत में नहीं है तो नहीं मिलेगा। देखो कितना ये ऐसा वर्ड से वर्ड्स है ये जो हमें आलसी बनाएंगे। हम सोचेंगे नहीं है तो नहीं मिलेगा, किस्मत में है तो मिल जाएगा। ऐसा नहीं होता है, बिना मेहनत मेहनत के कुछ नहीं मिलता है। न्यूटन ने कहा है कि किसी भी काम की सफलता के लिए नब्बे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत परिश्रम की, पाँच प्रतिशत बुद्धि की और पाँच प्रतिशत संयोग संयोग की ज़रूरत होती है। देखो, क्या यहाँ पर बोल रहे हैं अभी? यहाँ पर एक न्यूटन, बहुत ही बड़े साइंटिस्ट जिन्होंने ग्रेविटी की खोज की है। मालूम है ना, ग्रेविटी, एक एप्पल गिरता है पेड़ से, न्यूटन ने देखा, फिर उसके बाद उन्होंने ग्रेविटी की खोज किया। तो वो क्या बोलते हैं कि अगर आपको किसी भी काम में सफलता मतलब कामयाबी चाहिए, सक्सेस चाहिए, तो उसके लिए नब्बे प्रतिशत, नाइन्टी परसेंट आपकी, आपका परिश्रम मतलब मेहनत रहेगा, पाँच प्रतिशत मतलब पाँच परसेंट आपकी बुद्धि, आपका दिमाग रहेगा, और पाँच प्रतिशत, पाँच परसेंट आपका मतलब संयोग रहेगा, कोइंसिडेंस, मतलब कि वो हो सकता है किस्मत में रहे तो मिले, नहीं रहे तो उनमें नहीं मिले, ऐसा सिर्फ पाँच परसेंट इसकी संभावना है, ठीक है। तो वही न्यूटन जो इतने बड़े साइंटिस्ट हैं, उन्होंने बोला कि नब्बे प्रतिशत सिर्फ आपकी मेहनत है, पाँच प्रतिशत आपका उसमें बुद्धि है, आप कैसे दिमाग लगा रहे हो, और पाँच प्रतिशत सिर्फ किस्मत है उसमें, ठीक है। इसके लिए किस्मत के भरोसे बैठोगे तो आपको कोई कभी भी कोई भी चीज़ नहीं मिलेगी। परंतु याद रखिए, किसी भी काम को पूर्णत्व देने के लिए नब्बे प्रतिशत कठोर परिश्रम की जरूरत होती है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? यहाँ पर देखो, पूर्णत्व मतलब क्या होता है? पूरा, ठीक है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर अभी कि परंतु मतलब कि लेकिन ये बात याद रखो आप, किसी भी काम को पूरा करने के लिए नब्बे प्रतिशत मतलब नाइन्टी परसेंट कठोर परिश्रम, मतलब कि बहुत ही ज्यादा मेहनत, हार्ड वर्क आप बोल सकते हो, उसकी जरूरत होती है, ठीक है। आप किस्मत को तो भूल ही जाओ, उसमें नब्बे परसेंट आपको मेहनत आपकी चाहिए। मतलब अगर मेहनत नहीं करोगे, किस्मत के भरोसे बैठे रहे, तो आपको बहुत कम चांस है वो मिलने वाला हो, ठीक है। अब आगे क्या है, ऐसे शब्द जो हमें निष्क्रिय करते हैं उन्हें हमें अपने जीव, अपने जीवन व्यवहार से निकाल बाहर, निकाल बाहर करना चाहिए। क्या बोल रहे हैं कि ऐसे शब्द, ऐसे वर्ड्स जो हमें निष्क्रिय, जो हमें आलसी बनाते हैं, हमें क्या करना चाहिए, उन्हें अपने जीवन से, अपनी ज़िंदगी के व्यवहार, बिहेवियर जो रहता है हमारे जीवन का, उससे हमें निकाल कर बाहर कर देना चाहिए। क्योंकि ये क्या करेगा, हमें आ, हमारी उम्मीद कम करेगा, हमें आलसी बनाएगा, हमें परिश्रम करने से, मेहनत करने से रोकेगा। तो इसके लिए ऐसे शब्दों को हमें अपने जीवन से निकाल देना चाहिए। क्लियर? चलो भी आगे चलते हैं। अब यहाँ पर क्या, क्या बोल रहे हैं, आ, देखो आप यहाँ पर देख सकते हो कैसे ये दोनों जन लड़ाई कर रहे हैं। कुछ ऐसा शब्दों से ही वो, वो शुरू हुआ होगा, कुछ गलत शब्द बोल दिए गए होंगे लड़ाई होने की। ये लोग आपस में हंसी खुशी बात कर रहे हैं, तो इनमें ऐसे शब्द बोले जा रहे हैं जिससे इनके बीच का प्रेम बना हुआ है, ठीक है। चलो अभी आगे चलते हैं। कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं में से एक बन जाते हैं। क्या बोले कि कुछ भाषा ऐसी होती है जो दूसरे, जो अन्य मतलब कि दूसरी जो भाषा, दूसरी लैंग्वेज रहती है, उनसे मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं में, उन्हीं में से एक बन जाती है। मतलब कि दो लैंग्वेज जो सिमिलर तरीके की होती है, तो अगर देखो कुछ वर्ड्स इसमें जो बोले जाते हैं वही इसमें भी बोले जाते हैं, दो लैंग्वेज रहती है। जैसे कि आप देखोगे जो हमारी हिंदी भाषा है और जो उर्दू भाषा है, बहुत ज़्यादा मेल खाती है। अगर आप उर्दू भाषा भी किसी को बोलते हुए सुनोगे, आपको समझेगा, कुछ कुछ चीज़ें आपको नहीं समझेगी, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें समझ जाएगी। उसी उसी तरह कोई उर्दू भाषा बोलने वाला हिंदी भाषा वाले को सुनेगा तो उसको भी समझेगा। अब देखो, अभी कोई हिंदी में बोल दे मे, मेरे लिए पानी लेकर आओ, तो क्या उर्दू भाषा वाले को नहीं समझेगा? समझेगा। तो उसे उर्दू भाषा वाला भी बोल दे मुझे नींद आ रही है, ये तो दोनों को समझेगा। तो इसी तरीके से बोल रहे हैं कुछ भाषा ऐसी होती है जो एक दूसरे में मिल जाते हैं। ठीक है, अब आगे क्या है, जैसे आपके मित्रों में से कुछ ऐसे हैं जो सबसे घुल मिल जाते हैं। क्या बोले, ये भाषा उसी तरीके से दूसरे भाषा में मिल जाते हैं जैसे कुछ आपके मित्र हैं जो सब में घुल मिल जाते हैं, जाकर दोस्ती कर लेते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि वे औरों से मित्रता नहीं कर पाते। क्या बोल रहे हैं कि कुछ आपके दोस्त ऐसे भी होते हैं जो दूसरों से दोस्ती नहीं कर पाते हैं। शब्दों का भी ऐसा ही स्वभाव होता है। क्या बोले कि कुछ शब्द है, कुछ भाषा के कुछ वर्ड्स है जिनका स्वभाव भी ऐसा होता है, बिहेवियर ऐसा होता है जो दूसरों से जाकर नहीं मिल पाते हैं। विशेषकर अंग्रेजी भाषा के कई शब्द जिस किसी प्रदेश में गए वहाँ की भाषाओं में घुल मिल गए। क्या बोल रहे हैं, जैसे जैसे कि जो अंग्रेजी, जो इंग्लिश भाषा, इंग्लिश लैंग्वेज के जो वर्ड्स है वो किसी भी प्रदेश में, मतलब किसी भी कंट्री में गए, वो वहाँ की भाषाओं में, वहाँ की लैंग्वेज में घुल मिल जाते हैं। अब देखो कितनी सारी इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं हम बोलते हैं, ठीक है, तो वही वही बोल रहे हैं कि इंग्लिश जहाँ भी आते हैं वहाँ की भाषा में घुल मिल जाते हैं। आप कोई भी पूरी दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ, आपको इंग्लिश में लोग बोलते हुए कुछ ना कुछ सुनाई दे देंगे। तो क्या है, हम बोल सकते हैं इंग्लिश भाषा हर किसी में जाके घुल मिल जाती है, बिल्कुल आपके उस दोस्त की तरह जो हर किसी में जाकर घुल मिल जाता है। क्लियर? चलो आगे जाते हैं। जैसे bus, rail, car, radio station आदि। क्या बोले, जैसे हम कौन कौन से इंग्लिश वर्ड्स यूज करते हैं, bus, rail, car, radio station आदि, ये सब इंग्लिश वर्ड है, लेकिन हम बोलते हैं रोज, हम पूरा हिंदी नहीं बोलते, इंग्लिश भी बोलते हैं, हिंदी भी बोलते हैं। कहा जाता है कि तमिल भाषा के शब्द केवल अपने परिवार, द्रविड़ परिवार तक ही सीमित है। क्या बोले, ये बोला जाता है कि जो तमिल, जो तमिल, तमिल भाषा है, भाषा है, ये सिर्फ अपने परिवार द्रविड़, मतलब कि वहाँ के जो लोग हैं वही तक सीमित है, वहीं पर लोग बोलते हैं, समझ पाते हैं। ठीक है, हर कोई नहीं समझ पाता है। अब आगे क्या है, वे किसी से घुलना मिलना नहीं चाहते। ये जो तमिल भाषा का जो शब्द है, किसी से घुलना मिलना नहीं चाहते, क्योंकि सिर्फ वहाँ के लोग ही जानते हैं, वहाँ के लोग ही समझते हैं। किसी और से आप बोलने जाओगे वो कुछ भी नहीं समझेगा। अलबत्ता हिंदी के शब्द मिलनसार हैं, परंतु सब नहीं, कुछ शब्द तो अंत तक अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखते हैं। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर देखो, अलबत्ता मतलब बोल सकते हो कि ऑल्दो या तो हालांकि, जबकि, ठीक है। स्वतंत्र मतलब कि आप बोल सकते हो इंडिपेंडेंट, ठीक है। अस्तित्व मतलब पहचान बोल सकते हो। क्या बोल रहे हैं कि अलबत्ता, हालांकि हिंदी के कुछ ऐसे शब्द है जो मिलनसार है, मतलब हिंदी शब्द मिलनसार है दूसरों से, ठीक है। आप हिंदी शब्द बोलो, बहुत सारी जगहों पर लोग हिंदी समझ जाते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ शब्द ऐसे भी है हिंदी के जो स्वतंत्र, जो इंडिपेंडेंट है, वो अपनी पहचान बनाए रखते हैं, ठीक है, वो किसी से घुल घुलते मिलते नहीं है। अपने मूल रूप से में ही वे अन्य स्थानों पर जाते हैं। क्या बोले? अपने असली रूप में, जिस रूप में वो है वही रूप में वो बाकी जगहों पर बोले जाते हैं, जो घुलते मिलते नहीं है। कुछ शब्द अन्य भाषा के साथ इस प्रकार जुड़ जाते हैं कि उनका स्वतंत्र रूप खत्म खत्म सा हो जाता है। क्या बोल रहे? कि कुछ हिंदी शब्द ऐसे होते हैं, कुछ ऐसी भाषा के ऐसे कुछ शब्द हैं कि वो दूसरों शब्दों से इस तरीके से जाकर जुड़ जाते हैं, मिल जाते हैं कि उनका स्वतंत्र रूप है, जो इंडिपेंडेंट उनकी जो पहचान है वही खत्म हो जाती है। ऐसा लगता ही नहीं है कि दूसरी लैंग्वेज का वर्ड है, ऐसा लगता है यही लैंग्वेज का वो वर्ड है, वो शब्द है। क्लियर, समझिए आप? और देखो आगे क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी पाए जाते हैं जो दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मेल से बने हैं। क्या बोल रहे हैं कि हिंदी में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, ऐसे वर्ड्स पाए जाते हैं जो भिन्न भाषाओं, मतलब कि अलग अलग भाषाओं लैंग्वेज से मेल मेल से बने हैं, से मिलकर बने हैं। अब वे शब्द हिंदी के ही बने हैं। क्या बोल रहे हैं? अब वो शब्द हिंदी के ही बन गए हैं, अब वो हिंदी में यूज़ होता है, किसी को पता भी नहीं दो शब्द से मिलकर बने हैं। जैसे देखो यहाँ पर हिंदी संस्कृति, हिंदी और संस्कृति दो लैंग्वेज को मिलकर कौन कौन से शब्द बने हैं? वर्षगांठ, माघपत्र, ये देखो ये दो वर्ड बताए गए जो हमें संस्कृति और हिंदी के मेल से बनकर मिला है। तो देखो ये दो शब्द हैं, ओके। वर्षगांठ मतलब आई थिंक होता है इसका मतलब सालगिरह या एनिवर्सरी ऐसा कुछ। माघ पत्र का मतलब डिमांड आप बोल सकते हो। और हिंदी अरबी, ये हिंदी अरबी फारसी, इससे मिलकर भी कुछ शब्द बने हैं, जैसे कि थानेदार आपको मालूम है, किताब घर आप बोल सकते हो, लाइब्रेरी, ओके। अंग्रेजी संस्कृति, देखो और अंग्रेजी और संस्कृति से मिलकर भी कुछ वर्ड हमें हम पढ़ते हैं। रेल यात्री, देखो रेल क्या है, ये अंग्रेजी वर्ड है, यात्री संस्कृति वर्ड है। फिर क्या है, रेडियो, रेडियो तरंग, ठीक है, ये रेडियो क्या है, अंग्रेजी वर्ड है, तरंग संस्कृति वर्ड है, ये हम हिंदी में यूज करते हैं। तो ये कुछ वर्ड्स है जो दो लैंग्वेज, दो भाषाओं से मेल खा, मेल कर, मिलकर बने हुए हैं। अब देखो और क्या है आगे और भी दिया गया, अरबी, फारसी, अंग्रेजी। देखो ये तीन लैंग्वेज से भी मिलके कुछ शब्द बने हैं, जैसे कि बीमा पॉलिसी आदि, ठीक है। बीमा क्या है, देखो अरबी और फारसी में पॉलिसी क्या है, ये अंग्रेजी है। ओके, इन शब्दों से हिंदी का हिंदी का भी शब्द संसार समृद्ध हुआ है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? देखो समृद्ध मतलब होता है धनवान। क्या बोल रहे हैं कि ये जो शब्द हैं, जो दूसरी लैंग्वेज के शब्द मिलकर आकर हिंदी में जुड़े हैं, इससे भी हिंदी जो शब्द है, शब्द संसार है, मतलब कि हिंदी में जो शब्दों का संसार है वो भी समृद्ध हुआ है, धनवान हुआ है, उसमें और भी शब्द आ गए हैं। कुछ शब्द अपनी माँ के इतने लाडले होते हैं कि वे माँ मातृभाषा को छोड़कर औरों के साथ जाते ही नहीं। क्या बोले कि कुछ शब्द अपनी माँ के इतने लाडले होते हैं, मतलब कि वो उस भाषा के इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो होते हैं शब्द कि और कोई भाषा में वो जाकर मिलते ही नहीं है। वही यहाँ पर बोला गया है कि अपनी माँ के इतने लाडले होते हैं कि कोई और, कि वो अपनी माँ मातृभाषा को छोड़कर कहीं जाते ही नहीं है। ठीक है, मतलब अपनी भाषा से कोई और भाषा में जाकर मिलते ही नहीं है। कुछ शब्द बड़े बिंदास होते हैं, वे किसी भी भाषा में जाकर अपने लिए जगह बना लेते हैं। क्या बोले? और कुछ भाषा भाषा ऐसे होते हैं, कुछ शब्द ऐसे होते हैं इतने बिंदास होती हैं, बिंदास होते हैं, बिंदास मतलब आप बोल सकते हो निडर। ओके, ये इतने निडर होते हैं, इतने बहादुर होते हैं कि वो जाकर दूसरे भाषा में अपनी जगह खुद ही बना लेते हैं। ठीक है, दूसरे शब्द में जाकर मिल जाते हैं। जैसे कि अभी हमने एग्जाम्पल देखा है, अलग अलग शब्द जो हिंदी में यूज होते हैं। अब आगे क्या है, शब्द के इस प्रकार बाहर जाने और अन्य अन, और अन्य अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो शब्द होते हैं अलग अलग भाषा के, इस प्रकार इस तरीके से जब वो बाहर जाते हैं, मतलब कि अपने मातृभाषा से जाकर दूसरे भाषा में मिलते हैं, तो इससे क्या होता है, जो हमारी भाषा है वो भी समृद्ध होती है, मतलब कि और धनवान होती है, उसमें और भी शब्द आ जाते हैं, जुड़ जाते हैं। ठीक है, अब आगे क्या है, विशेषता वे शब्द जिनके लिए हमारे पास प्रतिशब्द नहीं होते। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि खासकर विशेषता मतलब बोल सकते हो, खासकर ऐसे शब्द जिसके लिए हमारे पास कोई प्रतिशब्द, मतलब कि उसके लिए कोई शब्द हमारे पास बोलने के लिए नहीं रहता, तो हम उस लैंग्वेज का शब्द बोलने लगते हैं। ऐसे हजारों शब्द जो अंग्रेजी, पुर्तगाली, पुर्तगाली, अरबी, फारसी से आए हैं, उन्हें आने दीजिए। क्या बोल रहे हैं कि ऐसे शब्द, ऐसे हजारों शब्द जो है अंग्रेजी, पुर्तगाली, अरबी, फारसी से आए, उन्हें आने दीजिए, क्योंकि हमारी जो भाषा है वो समृद्ध होगी और धनवान होगी, उसमें और भी शब्द जुड़ेंगे। जैसे ब्रश, ये क्या है, ये अंग्रेजी वर्ड है। रेल हो गया, पेंसिल हो गया, रेडियो हो गया, कार, स्कूटर, स्टेशन आदि, ये सब दूसरे लैंग्वेज के शब्द है, लेकिन हम इस इन सब शब्दों को हिंदी में यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया। परंतु जिन शब्दों के लिए हमारे पास सुंदर शब्द हैं, उनके लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग नहीं होना चाहिए। क्या बोल रहे हैं? लेकिन अगर हमारे पास कोई जो कोई शब्द हमारे पास है, मतलब कि कोई चीज़ है, कोई शब्द जिसके पास हमारे लिए ऑलरेडी हमारे पास एक शब्द है, तो हमें दूसरी भाषा का शब्द नहीं यूज़ करना चाहिए, उपयोग नहीं करना चाहिए, हमें खुद की भाषा का वो शब्द यूज़ करना चाहिए। क्लियर। बाकी क्या, हमारे पास माँ के लिए, पिता के लिए सुंदर शब्द हैं, जैसे माई, अम्मा, बाबा, अक्का, अन्ना, दादा, बापू आदि। क्या बोल रहे हैं, हमारे पास माँ के लिए, पिता के लिए, बाकी लोगों के लिए भी शब्द हैं, तो हमें दूसरे भाषा का शब्द नहीं यूज़ करना चाहिए, जैसे कि माई, अम्मा, बाबा, अक्का, अन्ना, दादा, बापू, ये सब शब्द हम अपने माँ बाप के लिए यूज़ कर सकते हैं और भाई बहन के लिए, ठीक है। तो इसके लिए हमें नहीं दूसरे शब्द यूज़ करना चाहिए। अब उन्हें छोड़ मम्मी डैडी कहना अपनी भाषा के सुंदर शब्दों को अपमानित करना है। क्या बोल रहे हैं? अब अगर हम ये सारे शब्द जो है इनको छोड़कर हम क्या करें, मम्मी डैडी कहने लगे अपने मम्मी आ, अपने माई, अम्मा, बाबा, अक्का, जो भी आप बोल बोलते हो, ये छोड़कर हम मम्मी डैडी बोलने लगे तो हमारी जो भाषा है उसके सुंदर शब्दों का अपमान होगा, ठीक है। क्या होगा? डिसरिस्पेक्ट होगी, अपमान होगी। क्लियर? चलो अभी आगे बढ़ते हैं। तो हमें ज़्यादातर अपने भाषा के शब्द यूज़ करना चाहिए, क्योंकि देखो बाहर के लोग हमारी भाषा के शब्द यूज़ नहीं करते, तो हमें भी ट्राई करना चाहिए हम भी अपने भाषा के सब शब्द यूज़ करें। अब आगे क्या है, हमारे मुख से उच्चारित शब्द हमारे चरित्र, बुद्धिमत बुद्धिमत्ता, समझ और संस्कारों को दर्शाते हैं, इसलिए शब्दों को उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए। देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, देखो मुख मतलब क्या होता है, मुंह, उच्चारित मतलब बोला हुआ, उच्चारण मतलब बोलना, पूर्व मतलब पहले। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि हमारे मुंह से जो शब्द बोले जाते हैं वो हमारे चरित्र, मतलब कि हमारा कैरेक्टर क्या है, वो हमारा कैरेक्टर क्या है, हमारा बुद्धिमत्ता मतलब कि हम कितने समझदार हैं, हमारी समझ कितनी है, हमारे संस्कार क्या है, ये सबको दर्शाता है जो भी शब्द हम बोलते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें शब्द का उच्चारण मतलब कि हमें कोई भी शब्द बोलने से पूर्व मतलब पहले सोचना चाहिए, सोच के बोलना चाहिए। कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। क्या बोल रहे हैं कि कम से कम शब्दों में एक पूरा कंप्लीट बात बोलना और लिखना एक कला होती है, जो कवि लोग, लेखक लोग बहुत अच्छे से करते हैं, ठीक है। वैसे हमें भी सीखना चाहिए। अब क्या यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से, परिश्रम से साध्य हो सकती है। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं देखो कि जो कला है कम से कम शब्दों में अपनी बात को रखना, यह विविध मतलब अलग अलग बुक्स को, पुस्तक पुस्तकें मतलब बुक्स को वाचन करके मतलब पढ़ के और मेहनत से ये हमें मिल सकती है, कला साध्य हो सकती है, मिल सकती है। अब क्या है आगे, मात्र एक गलत शब्द के उच्चारण से वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि सिर्फ, मात्र मतलब सिर्फ एक गलत शब्द, एक गलत अल्फा, गलत वर्ड अगर आप बोल दो, को उच्चारण कर दो, बोल दो, तो जो वर्षों की दोस्ती है, जो सालों की दोस्ती है, उसमें दरार पड़ सकती है, मतलब कि दोस्ती टूट सकती है। यहाँ पर आप देख देख सकते हो कुछ गलत शब्द इन दोनों में से एक के द्वारा बोला गया होगा, जिससे दोनों में झगड़ा हो गया। वर्षों की दोस्ती, वर्षों का रिश्ता रिश्ता खराब हो जाता है सिर्फ और सिर्फ एक गलत शब्द की वजह से।
अब किस समय किसके सामने किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, इसे अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा ही सीखा जा सकता है। क्या बोल रहे हैं कि अब अगर हमें ये पता लगाना है कि किस समय किसके सामने किस प्रकार से शब्द का हमें प्रयोग करना का यूज़ करना है, तो ये हमें तभी मिलेगा जब हमें अनुभव रहेगा, मार्गदर्शन मतलब हमें माता पिता द्वारा, टीचर द्वारा सिखाया गया होगा, वाचन मतलब पढ़ने लिखने से, और हमारे संस्कार, ये सब के द्वारा ही हमें सीख मिलेगी कि हम कैसे किसके सामने बोले, कब बोले और क्यों बोले। ठीक है, अब आगे देखते क्या है, सुंदर, उपयुक्त और अर्थमय शब्दों से जो वाक्य परीक्षा में लिखे जाते हैं उस कारण ही अच्छी श्रेणी प्राप्त होती है। देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, अभी यहाँ पर बोल रहे हैं कि सुंदर मतलब ब्यूटीफुल, उपयुक्त मतलब कि आप बोल सकते हो कंप्लीट, अर्थ में मतलब कि आप बोल सकते हो मीनिंगफुल, जो शब्द हम एग्जाम में परीक्षा में लिखते हैं तो उसी कारण हमें अच्छी श्रेणी मतलब कि अच्छे मार्क्स एग्जाम में मिलते हैं, अच्छे ग्रेड मिलते हैं। अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है। क्या बोल रहे हैं, अनाप शनाप, आप बोल सकते हो वल्गर वर्ड्स जो रहते हैं, जो बेकार के शब्द रहते हैं, उसका प्रयोग करने से क्या होता है, हमेशा हानिकारक होता है, नुकसान रहता है हमारे लिए। ठीक है, हम, हमारी दुश्मनी हो सकती है, किसी से झगड़ा हो सकता है, हमारा रिश्ता टूट सकता है, दोस्ती टूट टूट सकती है अगर हम अनाप शनाप शब्द बोले और यूज करें। क्लियर? अब आगे चलते हैं, क्या है, प्रत्येक व्यक्ति के पास स्वयं की शब्द संपदा होती है। क्या बोले, हर एक जो इंसान होता है उसके पास खुद की स्वयं मतलब खुद की एक शब्द संपदा होती है, मतलब कि उसको एक कलेक्शन ऑफ वर्ड्स उसके पास रहता है बोलने के लिए। इस शब्द संपदा को बढ़ाने के लिए साहित्य के वाचन की जरूरत होती है। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, ये जो शब्द संपदा है, जो शब्दों का भंडार हमारे पास, खजाना जो रहता है हमारे पास, हर एक व्यक्ति के पास, इसको बढ़ाने के लिए हमें साहित्य के वाचन मतलब कि हमें पढ़ाई लिखाई करना पड़ेगा और पढ़ना पड़ेगा, उससे ही हमारी और हमारा शब्द संपदा और बढ़ेगा। शब्द के विभिन्न अर्थों के को जानने के लिए शब्दकोश की भी ज़रूरत होती है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो शब्द रहते हैं, अलग-अलग शब्द, भिन्न विभिन्न मतलब अलग-अलग जो शब्द रहते हैं, उनका अर्थ, उनका मीनिंग जानने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, शब्दकोश मतलब कि डिक्शनरी का यूज करना पड़ता है, उसकी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। शब्दकोश, शब्दकोश का एक पन्ना रोज एकाग्रता से पढ़ोगे तो शब्द संपदा की शक्ति, की, की शक्ति का पता चल जाएगा। क्या बोल रहे हैं कि शब्दकोश जो डिक्शनरी होती है उसका एक पन्ना मतलब एक पेज अगर आप रोज एकाग्रता से पढ़ोगे, मतलब कि एकदम मन लगाकर पढ़ोगे, एकदम ध्यान लगाकर पढ़ोगे, तो आपको शब्द संपदा जो है इसकी शक्ति का, इसकी ताकत का पता चल जाएगा।
तो अब तय करो कि अपनी शब्द संपदा बढ़ानी है तो अब क्या बोले, अब आप ये तय करो, ये डिसाइड करो कि आपको अपनी शब्द संपदा, जो अपने शब्दों का भंडार जो आपके पास है उसको और बढ़ाना है। इसके लिए वाचन संस्कृति को बढ़ाओ। क्या बोले, इसके लिए अपना जो पढ़ना लिखना है, जो बुक्स को रीड करना है उसको बढ़ाओ, पढ़ना शुरू करो। क्या बोले, पढ़ना शुरू करो, तुम भी शब्द संपदा के मालिक हो जाओगे। अगर पढ़ोगे लिखोगे तुम भी शब्द संपदा, शब्दों के भंडार के मालिक हो जाओगे। ठीक है, तो इतना सुंदर चैप्टर ये था जहाँ पे हमें भाषाओं का शब्द जो रहते हैं, किस तरीके से बोलना चाहिए, कहाँ बोलना चाहिए, उसको एक्सप्लेन किया गया है। तो I hope आपको अच्छे से समझा होगा। हम अगले वीडियो में करेंगे इसके क्वेश्चन से। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.